आज हम बात करने वाला है कि वेस्टी कंपोजर केसे बनाते हैं आपको इसा ड्रम ले ले लेना है फिर इसमें पानी डालना है यहां तक डालना है और जो आप यह ड्रम है वो केमिकल वाला ना वो उसका त्यान रखना है और इस ड्रम को आपको यह से चाय में रखना है बर्सका बर्सात का पानी ना जाई इसका त्यान रखना और आपको यह गोड लेना है जान और खाते हैं और इसको पानी में डाल देना है कि दीशी गुड़ ही लेना है आपको दूसरा गुल्ड नहीं जालेगा अगर आपके पास इसा गुल्ड नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस गुड़ को मंगा सकते हैं लिंक ही यूद अच्छी तरह से गुड़ भिग जाने पे आपको इसको इसे तोड़ लेना अच्छी तरह से पाने मिला देना है अगर्यों भी तो आप उसको ले सकते मेरे पास नहीं था है अगर आपको पूड लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ जाके उसको खरीट एमेजून से आप खरीच सकते हो कि डिस्क्रिप्शन के लिंक से आप ओडर करोंगे तो आपको 20 परसंट तक का डिसकाउंट मिल सकता है तो अभी उसको खरीच ले छे से साथ दिनों के अंदर आपके अगर तक पहुंच चाहेगा तो चलिए मेंड पॉइंट पर आते हैं इस गोड को आपको इस तरह से मिला लेना है अच्छी तरह से और इसको फिर जो ड्रम है उसमें डाल देना है त्यान से डालो बाहर नहीं गिरना चाहिए इस बाल्टी में थोड़ा सा गोड चिपक गया है तो उसको आपको निकाल लेना है इसा गोड जो थोटा-चोटा वो चलेंगा पर मोटा नहीं होना चाहिए बाल्टी में थोड़ा सा पाने लगके उसको अची तरह से कुमा देना है और इसको ड्रम में फिर से डाल देना है मूल करें पर आपको थो इस लूंसे कमपोज़का 500 ले लाना है और कुस Pablo से हिला देना है ताकि उसमें जो ठोस पुदार थे हो तुकड़ में बढ़ चाहिए अगर आपके हेरिया में मिलता है तो आप उसको ले लेना और ना आपको कहीं सार डिसीज हो सकते हैं बोटल और ठकन को अची तर इसे साफ कर देना है तकि उसमें जो पदार्थ और निकल जाए पिर आपको डंडा लेकर इसको हिला देना है अच्छी तरसे उसमें जो गूड और वेस्टी कंपोजर का पदार थे और अच्छी तरसे मिल जाए इससे हिलाना है और इसको ऐसे आम पर नीचे करना है डंडे को ताकि उसमें जो पदार थे और डूट जाए टुकड़ों में और अच्छी तरह से अमारे बेक्टरिया उसमें ग्रोव कर पाए वेस्ट्डी कंपोजर का सॉल्यूशन लगबग साथ दिनों के अंदर बन जाता है आपको इस सोल्यूशन को डंडे से सुबह और साम एकी दिशा में कुमाना है ताकि इसके बेक्टरिया से तरह से ग्रोव कर पाए ग्रोव पाए बना है कर दो कर दो जो जो